आओ बच्चों, आज क्लास नाइन्थ का चैप्टर टेन पढ़ते हैं, जिसका नाम है GRAVITATION, गुरुत्वाकर्षण। सर इसाक न्यूटन ने गुरुत्वाकर्षण के प्रक्रम का इन्वेंट किया था, खोज की थी, और उन्होंने कहा कि सभी वस्तुएँ, चाहे हम नीचे से ऊपर फेंकें या ऊपर से मुक्त पतन हो रहा होता है, तो वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे की तरफ ही आती हैं। आइए पढ़ते हैं कि गुरुत्वाकर्षण क्या है। गुरुत्वाकर्षण एक ऐसा बल है, जब पृथ्वी किसी चीज़ को अपनी तरफ खींचती है तो वो बल लगाती है और उस बल को पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल कहते हैं, और जो ये फिनोमेनन होता है उसको गुरुत्वाकर्षण कहते हैं। सर इसाक न्यूटन ने कॉन्सेप्ट दिया था कि पृथ्वी पर कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो एक दूसरे को अट्रैक्ट ना करें। अगर दो वस्तुएँ हैं तो उनके बीच में फोर्स होगा ही होगा, और उस फोर्स का नाम उन्होंने गुरुत्वाकर्षण बल दिया। जैसे पिक्चर में आप देख रहे हैं कि बहुत सारे ग्रह सन के चारों तरफ चक्र लगा रहे हैं और अपने अपने ऑर्बिट में ये मूव कर रहे हैं। ऐसा क्यों है? क्योंकि सन और प्लैनेट्स के बीच में जो फोर्स है वो ग्रेविटेशनल फोर्स है, गुरुत्वाकर्षण बल है, जिसकी वजह से वो अपने अपने पाथ में चक्र लगाते रहते हैं। तो गुरुत्वाकर्षण बल सभी चीज़ों में होता है। आइए कुछ एग्जाम्पल लेते हैं कि कहाँ कहाँ पर हम गुरुत्वाकर्षण बल देखते हैं। जैसे लेफ्ट साइड में एक पिक्चर दिखा रखी है पार्क की, वहाँ पे कुछ स्टोन्स पड़े हुए हैं। अगर ये स्टोन्स हैं सेम साइज़ के हैं या डिफरेंट साइज़ के हैं, चाहे छोटे साइज़ है इनका, और ये ग्राउंड पर रखे एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं, लेकिन ये अट्रैक्शन हमें दिखाई नहीं देता, लेकिन दूसरी तरफ एक बॉल हमें बाउंस करती हुई दिखाई दे रही है। तो इसका कारण क्या है कि जो पत्थर हैं जो ग्राउंड पे हैं, क्योंकि उनके बीच में फोर्स तो है, लेकिन वो फोर्स क्यों नहीं दिखा रहा? क्योंकि वो फोर्स स्मॉल है, क्योंकि उनके द्रव्यमान क्या है, कम है। लेकिन राइट हैंड साइड में जो बॉल है वो बाउंस करती हुई क्यों नज़र आ रही है? क्योंकि यहाँ पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो बॉल और पृथ्वी के बीच में है। बॉल का द्रव्यमान कम है और पृथ्वी का द्रव्यमान ज़्यादा है, इसलिए जो फोर्स है पृथ्वी का वो बॉल को अपनी तरफ खींचता है, जिसके कारण बॉल है वो हमें मूव करती हुई नज़र आती है, और बल ज़्यादा होने की वजह से बॉल का मूवमेंट भी ज़्यादा है, उसके ऊपर बाह्य बल लग रहा है। अब पढ़ते हैं सार्वत्रिक नियम, गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम, यूनिवर्सल लॉ ऑफ GRAVITATION।
इसाक न्यूटन ने क्या कहा कि इस यूनिवर्स में, पूरे ब्रह्मांड में प्रत्येक वस्तु दूसरी वस्तु को एक बल के द्वारा आकर्षित करती हैं और वो जो बल लगता है उन दो वस्तुओं के बीच में, वो उनके द्रव्यमानों के गुणनफल का समानुपाती होता है और साथ में उनके बीच की जो दूरी है, उस दूरी के स्क्वायर मतलब वर्ग का भी अनुक्रमानुपाती होता है। तो दो कंडीशन है इस लॉ के अंदर। पहला प्रोडक्ट ऑफ़ मासेस फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। दूसरा, जो फोर्स लगता है, जो बल लगता है वस्तुओं के बीच में, वो उनके बीच की दूरी के स्क्वायर के अनुक्रमानुपाती होता है। जैसे आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, एक बड़ी बॉल है मतलब एक बड़ा द्रव्यमान की वस्तु है जिसका मास है कैपिटल एम, लाल वाली, हरे वाली है जिसका द्रव्यमान कम है, उसको हम स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। ये कैपिटल लाल वाली हरे पे बल लगा रही है, हरे वाली लाल पे बल लगा रही है। लेकिन मूवमेंट किसमें दिखाई दे रही है, जैसे मैंने पीछे एग्जांपल दिया था, जिसका द्रव्यमान कम होता है, इसलिए वो बॉल है वो बाउंस कर रही है। ऐसे ही यहाँ पर दोनों एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं और वो फोर्स किसके बराबर है, F equal to capital G capital M small m divide by R square. Capital G universal constant है, ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू फिक्स होती है हमेशा, स्थिरांक है ये। कैपिटल एम द्रव्यमान बड़ी बॉल का और स्मॉल एम द्रव्यमान छोटी बॉल का और एम छोटी और बड़ी बॉल के बीच की जो दूरी है उसको रिप्रेजेंट किया गया है स्मॉल are से, और एफ क्या है, बल, उन दोनों वस्तुओं के बीच में लगने वाला बल। तो ये बहुत बार पेपर में आता है कि सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक नियम से क्या अभिप्राय है, उसको मैथमेटिकली डिराइव करें। तो इस तरीके से आप उसको कैलकुलेट कर सकते हैं। इसको हम थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम को। माना कि दो बॉल हैं, एक ए बॉल है और एक क्या है, बी बॉल है, या ऑब्जेक्ट्स कोई भी हो सकती हैं। एक का मास है मास एम स्मॉल एम और एक का मास है कैपिटल एम। दोनों को डी डिस्टेंस से सेपरेटेड है सेंटर ऑफ मास से, और दोनों के बीच जो बल लग रहा है उसको रिप्रेजेंट किया गया है कैपिटल एफ से। तो जो मैंने पीछे कंडीशन बताई थी कि जो फोर्स लगता है वो दोनों के प्रोडक्ट के समानुपाती होता है द्रव्यमान की, और साथ ही उनके बीच की दूरी के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है। जब इन दोनों इक्वेशंस को F directly proportional to M capital M और F directly proportional to one upon D square, अगर हम इन दोनों को ज्वाइन करेंगे तो फार्मूला क्या बन जाता है, जो ब्लू अक्षर में लिखा हुआ है F equal to capital G capital M small m divide by D square. And इस लॉ को हम कहते हैं गुरुत्वाकर्षण का सार्वत्रिक बल का नियम।
उसके बाद जो हमने गुरुत्वाकर्षण का बल का नियम पढ़ा, उसमें एक वैल्यू आई थी कैपिटल जी, जिसको हम कहते हैं सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक। मतलब अगर मैं इस फार्मूले के अंदर m1 को वन के जी मान लूँ, m2 को भी वन के जी और दोनों के बीच की जो दूरी है d, अगर उसको वन मीटर लिखा जाए और फोर्स को वन न्यूटन माना जाए तो जो वैल्यू आएगी कांस्टेंट वो क्या है, six point six seven into ten की power minus eleven newton metre पर के जी स्क्वायर। ये वैल्यू हमें याद रखनी है और ये वैल्यू कई बार न्यूमेरिकल्स में भी यूज होती है और आपको सेपरेटली भी पूछ सकते हैं पेपर के अंदर कि गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक क्या है, उसका मान बताइए। नेक्स्ट आता है कि जो सार्वत्रिक नियम है गुरुत्वाकर्षण का, इसके उपयोग कहाँ है, इसकी इम्पोर्टेंस कहाँ है। मैं पहले फर्स्ट चित्र से ही आपको बता रही हूँ। पहले जो बच्चा है वो ग्राउंड पे खड़ा है, तो जो ये बल है बच्चे और ग्राउंड के बीच में उसको खड़ा करने में हेल्प कर रहा है। जितनी भी चीज़ें अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट करती हैं उन सब के बीच में क्या है, गुरुत्वाकर्षण बल है। इसी तरीके से बहुत ही ब्यूटीफुल फिगर है सेकंड, जहाँ पर अर्थ के चारों तरफ मून रिवॉल्व कर रहा है, घूम रहा है, मोशन है, चक्कर लगा रहा है, तो उन दोनों के बीच में भी क्या है, गुरुत्वाकर्षण का बल है। तीसरा है कि जो समुद्रों में या महासागरों में जो टाइड्स उठते हैं, ज्वार भाटे उठते हैं, कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है ये ज्वार भाटा। तो ये ज्वार भाटे जो उठते हैं उसमें क्या है कि जो मून और पानी, इन मून के आकर्षण के कारण जो रात में मून है वो आकर्षित करता है वाटर को अपनी तरफ और वो टाइड्स की फॉर्म में है वो बदल जाता है। तो ये इसका उपयोग है गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का कि कहाँ कहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। इसके एप्लीकेशंस में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसको कहाँ अप्लाई किया जाता है। नेक्स्ट आता है मुक्त पतन, फ्री फॉल। मुक्त पतन का मतलब यहाँ पर क्या है कि वस्तु जब गिरती है तो उसके ऊपर कोई बाह्य बल नहीं लगता, सिर्फ वो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे की तरफ आती है और ये मुक्त पतन कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं जब किसी वस्तु को एक पर्टिकुलर हाइट से अर्थ की तरफ वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण नीचे गिरती है उसे उस वस्तु का मुक्त पतन कहते हैं। और फिगर में बहुत अच्छे से दिख रहा है कि इसमें इसकी गति में कोई, इसके मोशन में, डायरेक्शन में चेंज नहीं आ रहा, लेकिन इसकी गति में चेंज आ रहा है। जैसे ही ऊपर बिल्डिंग से स्टार्ट होता है ये टॉय, उसकी स्पीड कम है, जैसे जैसे ये ग्राउंड के पास आता है स्पीड में बदलाव आ जाता है, स्पीड चेंज हो जाती है। इसका मतलब जहाँ पर भी वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज होगा इट मीन्स वहाँ पर त्वरण है, एक्सेलरेशन है। और यहाँ एक्सेलरेशन किसी बाह्य बल की वजह से नहीं है, यहाँ एक्सेलरेशन गुरुत्वाकर्षण बल की वजह से है जो पृथ्वी से अप्लाई हो रहा है, इसीलिए इस त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं।
यानी जब कोई वस्तु का वेग गुरुत्वीय बल के कारण बदलता है और वो त्वरण में आ जाती है या एक्सेलरेट होने लग जाती है तो वहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण होता है, जिसको हम स्मॉल जी से रिप्रेजेंट करते हैं। और स्मॉल जी का जो एसआई मात्रक होता है, वो वही होता है जो त्वरण का होता है। यहाँ मीटर पर सेकंड स्क्वायर और ग्रेविटी जब पृथ्वी की तरफ़ कोई वस्तु, माना कि हाइट से कोई वस्तु नीचे आएगी तो वो ग्रेविटी की डायरेक्शन में आ रही है, पृथ्वी की तरफ़ आ रही है। लेकिन अगर किसी चीज़ को आप ऊपर की तरफ़ फेंकोगे, वो ग्रेविटी के अगेंस्ट जा रही है तो जी वैल्यू नेगेटिव होगी। ये हम न्यूमेरिकल्स में यूज़ करते हैं कि जी प्लस है या माइनस है। अगर एक हाइट से, जैसे आप अपनी बालकनी से कोई चीज़ नीचे गिराते हैं तो वो ग्रेविटी की डायरेक्शन में अर्थ उसको पुल कर रही, खींच रही अपनी तरफ़। वस्तु की स्पीड, उसका जो एक्सेलरेशन है वो पृथ्वी की तरफ़ है, तो इसलिए वो पॉजिटिव वैल्यू होगी। लेकिन जब कोई आप नीचे से बालकनी के बजाय आप नीचे जाकर अपनी सोसाइटी में या अपने घर के नीचे जाके कोई चीज़ को अपनी बालकनी की तरफ़ फेंकोगे, अपनी बॉल को या किसी भी चीज़ को, तो वहाँ पर ग्रेविटी एक्सेलरेशन जो ग्रेविटी है, त्वरण ग्रेविट गुरुत्वीय त्वरण है, वो पृथ्वी का नीचे की तरफ़ है, डाउनवर्ड है, लेकिन आप ऊपर की तरफ़ कार्य कर रहे हो, उसकी वेलोसिटी में चेंज ऊपर की तरफ़ आ रहा है, तो अपोजिट डायरेक्शन में काम कर रहे हो, तो वहाँ नेगेटिव वैल्यू आएगी। और जी की वैल्यू को फार्मूला क्या होता है? Capital G M upon R square, और इसकी वैल्यू फिक्स होती है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इसको हम जो इसका मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि जो वैल्यू है जी की, वो किसी भी ऑब्जेक्ट के मास या द्रव्यमान पर डिपेंड नहीं करती। ऑल ऑब्जेक्ट्स, चाहे वो हैवी हो या लाइट हो, वो सेम एक्सेलरेशन से पृथ्वी के सरफेस पर गिरती हैं। चाहे कोई हैवी वस्तु है ऊपर से गिराओ आप, चाहे कोई स्मॉल वस्तु गिराओ, लेकिन उनकी ग्रेविटी फिक्स रहेगी, that is 9.8 metre per second square. अब हमने जो देखा पीछे कि जी एक वैल्यू आई थी स्मॉल जी और कैपिटल जी, अब दोनों में क्या डिफरेंस है? जो स्मॉल जी है वो गुरुत्वीय त्वरण है और कैपिटल जी क्या है? सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक। तो दोनों में डिफरेंस क्या है? तो पहला डिफरेंस हम देखते हैं, तो जो स्मॉल जी है वो फ्री फॉल ऑब्जेक्ट्स में होता है। मुक्त पतन से कोई वस्तु जब गिरती है हाइट से तो उसमें एक्सेलरेशन आ जाती है, त्वरण आ जाता है और उसी त्वरण को हम गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। लेकिन कैपिटल जी क्या है? जब दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में फोर्स अप्लाई होता है और वो कुछ यूनिट डिस्टेंस से एक दूसरे से सेपरेटेड होती हैं और यूनिट मास होता है उन ऑब्जेक्ट्स का, तो उस कांस्टेंट को या स्थिरांक को हम सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण स्थिरांक कहते हैं, जिसकी वैल्यू है capital G equal to F D square divide by capital M small M.
दूसरा डिफरेंस है स्मॉल जी में, जी की वैल्यू डिफर करती है अर्थ पे, प्लेस टू प्लेस, इक्वेटर पे अलग होती है और पोल्स पे अलग होती है। पोल और सेंटर ऑफ अर्थ है जो, उसके डिस्टेंस कम है तो ग्रेविटी वहाँ ज़्यादा होगी, इक्वेटर का डिस्टेंस ज़्यादा है तो वहाँ ग्रेविटी कम होगी। लेकिन कैपिटल जी की वैल्यू अर्थ पे सेम रहेगी, उसकी वैल्यू कांस्टेंट है, स्थिरांक है, वो कभी भी चेंज नहीं होती। तीसरा पॉइंट है कि जो जी की वैल्यू डिक्रीज होती है जैसे जैसे हम मूव करते हैं अबाउ द अर्थ सरफेस, ऊपर की तरफ किसी वस्तु को लेके जाएंगे हम अर्थ सरफेस से, तो ग्रेविटी उसका जो कॉन्टैक्ट है, क्योंकि डिस्टेंस बढ़ रही है अर्थ से, दूर जा रही है वो वस्तु, तो उसका जी वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। सिमिलरली जैसे हम सेंटर की तरफ जाते हैं अर्थ में, वो भी डिक्रीज होती है। लेकिन कैपिटल जी वैल्यू हाइट और डेप्थ के अर्थ के सरफेस पे डिपेंड नहीं करती है। चौथा point, small G centre of earth पे ज़ीरो होती है, लेकिन कैपिटल जी कभी भी सेंटर ऑफ अर्थ पे ज़ीरो नहीं होती है। पांचवा पॉइंट, जो वैल्यू है जी की वो डिफर करती है अलग अलग सेलेस्टियल बॉडीज़ पे, जैसे मून पे अलग है। हम कहते हैं कि मून पर अर्थ पे जो वेट होता है वो मून पे जाके वन बाई सिक्स हो जाता है। जैसे माना कि किसी में सिक्स सिक्सटी के जी वेट है, अगर वो मून पे जाता है तो उसका वेट हो जाएगा टेन के जी, उसका वन बाई सिक्स पोर्शन हो जाएगा। तो इस तरीके से जी है वो डिफर करते हैं मून पे, मार्स पे, अलग अलग प्लैनेट्स पे या सैटेलाइट्स पे जब जाते हैं तो उसकी वैल्यू डिफर करती है। लेकिन capital G throughout the universe क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। और सिक्स डिफरेंस है, स्मॉल जी जो अर्थ सरफेस पे वैल्यू होती है उसकी वैल्यू फिक्स है, उसकी भी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और वैल्यू ऑफ कैपिटल जी भी फिक्स है 6.673 इंटू टेन की power minus eleven newton metre square पर के जी स्क्वायर। तो इस तरीके से हम ये वैल्यूज़ इनमें दोनों में डिफरेंस है वो ईजिली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। Thank you so much. I hope आपको बहुत अच्छी लगी होगी। Please do subscribe and don't forget to like too.